हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gurumantra institute में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ केमिस्ट्री की एक बहुत ही शानदार वीडियो। इसमें आपके पाँच अंक कैसे हो जाएंगे, बिल्कुल पक्के हो जाएंगे आपके। ये पाँच अंक कौन से हैं कि क्या होता है जब कि पांच महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं कराई जाएंगी। तो देखिए बिना समय गवाए हम स्टार्ट करते हैं। तो बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना, ठीक है। और जो नए लोग हैं वो क्या कर लें, चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे लिए बस यही महत्वपूर्ण होता है और यही ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करें, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखिएगा ये पांच रिएक्शन हैं, देखो दिखाई दे रही हैं आप, इनका पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। क्या पहली रिएक्शन क्या है, मेथिल अल्कोहल को अमोनिया के साथ मिलाया जाता है तो क्या होता है, तो इसके साथ में उत्तर भी मैंने लिख दिया है कि मेथिल एमीन बनती है, ठीक है। मेथिल अल्कोहल को एसिटिल क्लोराइड के साथ क्रिया की जाती है, उसके साथ गर्म किया जाता है तो मेथिल एसीटेट बनता है। डाइएथिल ईथर को फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ गर्म करते हैं तो एथिल क्लोराइड बनता है। ईथर की लाल फास्फोरस तथा एच आई हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ क्रिया होती है तो एथेन बनती है। और फॉर्मेल्डिहाइड की सांद्र अमोनिया के साथ क्रिया होती है तो यूरोट्रोपिन बनता है, ठीक है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जब तक तुम्हें ये नहीं पता होगी, यानी कि ये तुम्हें थ्योरेटिकल याद कर लेनी है, थ्योरेटिकल भी याद नहीं होगा तो वो हम क्या क्रियाओं में बता देंगे। वैसे आपको ये याद कर लोगे तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि इनसे आपकी रिएक्शन तुरंत बन जाएंगी, ठीक है। तो देखिएगा रिएक्शन कैसे बनेंगी वो हम अब समझते हैं, ठीक है। एक एक करके हम सभी रिएक्शनों को हम समझेंगे। रिएक्शन बनाने के लिए देखो हमने पहली रिएक्शन ले ली है आपकी। पहली रिएक्शन कौन सी ली है, पहली रिएक्शन है आपकी मेथिल एल्कोहल को अमोनिया के साथ गर्म करते हैं तो क्या बनता है, ठीक है। तो आपको देखिएगा सबसे पहले आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हम क्या-क्या चीज़ मिला रहे हैं, बस उनका फॉर्मूला पता होना चाहिए। बस तीन चीज़ें हैं, ठीक है। वो क्या कि क्या मिला रहे हैं, क्या इधर दिया है और क्या बनेगा, और रिएक्शन को संतुलित करना, ठीक है। तीन पद होते हैं इसमें, बस अपने आप बन जाती है रिएक्शन। तो देखिए कैसे मेथिल अल्कोहल, सबसे पहले मेथिल अल्कोहल का फॉर्मूला पता होना चाहिए। और मेथिल अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है आपका, मेथिल अल्कोहल का जो फॉर्मूला होता है C H three O H, ये क्या है आपका मेथिल अल्कोहल, ठीक है। इसमें आपने इसके नीचे लिख दोगे आप मेथिल, ठीक है, अल्कोहल। क्लियर है बात। अब इसमें आपने क्या बनाया, अमोनिया मिला दिया। अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच थ्री, ठीक है, एरो।
क्लियर है बात। और जब इसकी क्रिया करते हैं तो क्या बनेगा आपका, ये चीज़ तुम्हें पता होनी चाहिए, थ्योरेटिकल आपने याद कर ली है। क्या बनेगा भैया, जब मेथिल के साथ में अमोनिया की क्रिया कर रहे हैं तो इसमें से एन एच टू समूह इसके साथ में जुड़ जाता है, तो क्या बन जाएगा, मेथिल एमीन बन जाएगा, C H three N H two. Clear है बात। ये एन एच टू कैसे जुड़ा देखिएगा, यहाँ से ओ एच समूह निकला और यहाँ से एन एच टू समूह इसमें जुड़ा, तो यहाँ से एक एच निकल गया, यहाँ से ओ एच, और एच और ओ एच जब भी कभी भी बात आ जाए तो आप आंख मीच के क्या लिखोगे, एच टू ओ लिखोगे। क्लियर है बात। इसके नीचे क्या लिख दोगे आप, मेथिल एमीन। ये क्रिया आपकी संतुलित हो गई, ठीक है। और ये क्रिया आप इतनी लिख दोगे और आपको एग्जामिनर को अच्छा प्रभाव डालना है तो इसके ऊपर Z N C L two भी लिख सकते हो। ये क्या होता है, जिंक क्लोराइड होता है, इसके निर्जल और लिख दोगे तो और जी बहुत बेहतरीन प्रभाव पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये उत्प्रेरक का कार्य करता है इस क्रिया में। इसको लिखो या मत लिखो, नंबर फिर भी पूरा मिलेगा, लेकिन एग्जामिनर को आप यदि क्रिया दे देते दूसरी में थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है तो वो हो सकता है कि आपको नंबर दोनों पे बराबर दे दे, ठीक है। ये होती है क्रिया, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं अगली रिएक्शन की। अगली रिएक्शन क्या है? अगली रिएक्शन है आपकी मेथिल अल्कोहल एसिटिल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है, ठीक है। तो पहले आपका मेथिल अल्कोहल वही चीज़ है, फॉर्मूला क्या था, C H three O H, methyl alcohol, ठीक है, प्लस मिला क्या रहे हम, एसिटिल क्लोराइड। एसिटिल क्लोराइड का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C H three C O C L, C H three C O C L, ये फॉर्मूला होता है इसका। इसको हमने क्रिया कराई तो बनेगा क्या आपका, हमने पहले बता दिया था मेथिल एसीटेट बनता है। मेथिल एसीटेट का मतलब क्या है, C H three C O C H three, ये मेथिल एसीटेट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। क्या है ये मेथिल एसीटेट, इसके नीचे लिखते हो गए आप मेथिल एसीटेट, एसीटेट, ठीक है। ये क्या है, एसिटिल क्लोराइड है, एसिटिल क्लोराइड, ठीक है। और ये आपका मेथिल अल्कोहल है ये, ठीक है। अब देखिएगा ये इतनी रिएक्शन रखोगे हो सकता है आपकी एक नंबर किया तो आधा नंबर मिल जाएगा, लेकिन अभी यहाँ पे दूसरी चीज़ है आपको कि इसको संतुलित करना है। संतुलित देखिए देखा कैसे होगी, C H three C H three ये आ गया, ठीक है। यहाँ से आपका क्या है देखना जरा, सी ओ है, सी ओ ये आ गया। यहाँ से आपका क्या है, सी एच थ्री, ये, ये आपका जो सी एच थ्री है ये ये वाला आ गया। तो यहाँ से क्या बचा, यहाँ से एक एच बचता है आपका, और यहाँ से क्या बचता है आपका, हाँ ये गलती हो गई यहाँ पे, मेथिल एसीटेट का C H three C double O C H three, ठीक है ना, C double O C H three होता है इसका फॉर्मूला। सी एक और ओ आता है यहाँ पे, एक और ओ आएगा तो अब आपका क्लियर होगा, ठीक है ना। तो आप इसको देखिएगा, तो यहाँ से ये वाला ओ आ गया तो क्या बचा, एक ये वाला एच बचता है, ठीक है, और ये यहाँ से ये वाला एच सी एल, तो ये वाला आपका अलग निकल जाएगा। तो क्या निकल गया, एच सी एल निकल गया। आप ऐसा बनाना मत, ठीक है, तो इसलिए ये लिख दिया है, ठीक है। आपको ये फॉर्मूला नहीं समझ में आ रहा हो तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, इसका क्या है, C H three C double O C H three, ये फॉर्मूला होता है मेथिल एसीटेट का। क्लियर होगी बात। तो ये आपका क्रिया बन के संपन्न हो गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगली रिएक्शन की तरफ। अगली रिएक्शन क्या कह रही है, अगली रिएक्शन बहुत ही अच्छी रिएक्शन है। क्या है कि डाई एथिल ईथर को पेंट फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, ठीक है, डाई एथिल ईथर, तो एथिल, एथिल का मतलब क्या है, C two H five O C two H five, di ethyl ether, ये फॉर्मूला हो गया इसका। और phosphorus pentachloride P C L five, ये हो गया। इसको हम क्या कर रहे हैं, गरम कर रहे हैं, गरम करने का साइन लगा दिया, तो हमारा क्या बनता है, एथिल क्लोराइड बनता है। तो C two H five ethyl chloride C two H five C L, ठीक है, ये बन गया। तो इसको संतुलित करनी है आप, ठीक है, करिएगा सी, इसको संतुलित कैसे करोगे। देखो जब भी कभी ये दिखाई दे कि आपका चाहे डाई एथिल ईथर है, डाई मेथिल ईथर है, तो यहाँ पे हमेशा दो की लगानी है, क्योंकि ये दो बन जाते हैं। ये दो बन गए तो C two H five, C two H five दो आ गए, यहाँ से दो सी एल आ गया, तो यहाँ से पी बचा, ओ बचा और सी एल थ्री बचा, तो भैया ये तो P O C L three बन गया। इसका नाम पता है आपको क्या होता है, फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है ना। ये मैथिल क्लोराइड, इसके नाम लिख दोगे नीचे, मैथिल क्लोराइड, क्लोराइड, और इसके नहीं है फास्फोरस ऑक्सी क्लोराइड, ठीक है। क्लियर हो गई रिएक्शन। आप स्क्रीनशॉट लेते रहना साथ के साथ। इसका नाम मैथ डाईमेथिल ईथर फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, ठीक है। हम अगली रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं। अगली रिएक्शन को, हाँ आप यहाँ पे क्या करना है, ये खास बात यहाँ पे जगह रहती है, तो यहाँ पे वीडियो को अभी के अभी लाइक कर देना, और अभी के अभी क्या कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और जो नए लोग हैं वो चैनल को अभी के अभी क्या कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है ना। ये आपको काम ज़रूर करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। डाइएथिल ईथर की क्रिया लाल फास्फोरस और एच I के साथ कराते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या है, वही है आपकी क्रिया। तो डाइएथिल ईथर का फॉर्मूला क्या है, C two H five O C two H five, ठीक है। इसकी लाल फास्फोरस, फास्फोरस की क्रिया जो होती है वो पी फास्फोरस होता है, यहाँ पे ये उत्प्रेरक का कार्य करता है और एच आई अभिक्रिया में ये भाग लेता है, ध्यान रख लेना ये वाली बात, ठीक है ना। इसके नीचे लाल लिख दोगे, ठीक है। अब आगे की बात करते हैं हम, जब ये क्रिया आगे की ओर संपन्न होती है तो ये क्या बनता है, C two S six ethane बनता है। तो हमने क्या बताया था, जब भी कभी भी ये चीज़ आनी है, ठीक है, ये बनेगा तो यहाँ पे दो की मल्टीप्लाई लगा देनी है, क्यों, क्योंकि ये दो वल होते हैं, ठीक है। तो देखिएगा दो और दो चार, तो दो चार सी दो की मल्टीप्लाई हो गई चार हो गए। एच कितने हैं यहाँ पे, बारह हैं, छः है, छः दूनी बारह, तो देखिए पाँच और पाँच दस और एक ग्यारह, ये दो की मल्टीप्लाई कर दी तो ये बारह हो गए, तो एच खत्म हो गए। बचता क्या है यहाँ से, अब थोड़ा सा और संतुलित नहीं, और इसको हम करते हैं, इसको काट के दोबारा से बनाते हैं, ठीक है। ये गलत हो गई है मिस्टेक से। तो देखो यहाँ से अब देखिएगा, यहाँ से हम क्रिया करेंगे तो ये जो क्रिया है ये थोड़ी संपन्न नहीं हो पा रही है, तो हम इसको और चेंज कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। C two H five I, ठीक है, एथिल आयोडाइड बना देंगे, एथिल आयोडाइड बना देंगे। हमने दो की यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दी तो बाकी सब वही है, बस यहाँ से दो एच बच जाएगा और दो एच का मतलब क्या है, एच टू ओ, ये आपका कंप्लीट हो जाएगी रिएक्शन, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, इसको थ्योरी को चेंज कर लेना, क्या बनेगा, एथिल आयोडाइड, आयोडाइड बनेगा, ठीक है। ये आपका जल हो गया। क्लियर होगी बात, क्योंकि वो रिएक्शन संपन्न नहीं हो पा रही थी इसलिए हमने ये बनाया है, ठीक है। अब हम आगे बात कर लेते हैं फॉर्मेल्डिहाइड की क्रिया सांद्र अमोनिया से क्रिया कराते हैं तो, ठीक है। फॉर्मेल्डिहाइड की, फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है एच सी एच ओ। इसकी क्रिया एन एच थ्री से हमने करा दी, यूरोट्रोपिन बनता है। यूरोट्रोपिन का हमने फॉर्मूला आपको बताया था C two H six C C C H two का होल सिक्स एन फोर, ठीक है, ये बनता है। अब क्रिया को हमें संतुलित करना है, संतुलित कैसे करोगे देखिएगा, यहाँ पे देखो ए, सी कितना है, सी यहाँ पे एक है, यहाँ पे छः है, तो यहाँ पे छः की मल्टीप्लाई कर देंगे। एन कितने यहाँ पे चार है, यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे चार की मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब देखिएगा क्या बचता है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा छः एच कितने हो गए, दो हैं और दो की मल्टीप्लाई छः दूनी बारह हो गए, तो ये कितने, एक और एक दो, दो छक्के बारह हो गए कंप्लीट। एन चार हो गए कंप्लीट। अब यहाँ से क्या था, चार चार तिया बारह, बारह एच बच रहे हैं, क्लियर है ना बात। तो बारह एच बच रहे हैं और यहाँ से छः ओ बच रहे हैं, तो मतलब क्या हो गया, छः ओ बच रहे हैं, तो छः एच टू ओ और जोड़ दोगे, तो यही है आपका यूरोट्रोपिन, ठीक है ना। ट्रोपिन बोल दीजिए या ट्रोपिन कह दीजिए, ये है, ठीक है ना। ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड है, फॉर्मेल्डिहाइड, ये आपका अमोनिया है, ठीक है, तो ये आपकी रिएक्शन बनके संतुलित हो गई है। ठीक है, क्लियर है बात। ठीक है, आप ये वाली रिएक्शन को एक बार फिर से आपको मैं बता दे रहा हूँ, ये थोड़ी सी रिएक्शन कैसी हो गई है। इसमें हमने ये सी टू एच फाइव ये मिलाया तो हाइड्रोजन वो एथिल आयोडाइड बनेगा, C two H five I, दो आई जोड़ दिया हमने तो टू एच आई बन जाएगा। तो यहाँ से आपका ओ बचा, यहाँ से दो एच बचे जो आपके यहाँ पर जुड़ गए। ठीक है, क्लियर होगी बात। तो ये क्रिया को हम इस तरीके से कर देंगे। ठीक है, आई होप कि ये आपको रिएक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गई हैं, समझ में आ गई हैं तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, यही हमारे लिए गुरु दक्षिणा रहेगी आपकी, और हम उम्मीद करते हैं कि आपके 90 प्लस परसेंट आए। ठीक है।